नमस्कार दोस्तों, मैं शिल्पी UPSC current affairs की सीरीज में आप सबका स्वागत करती हूँ। क्या है Aravalli Green Wall Project? पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने हाल ही में हरियाणा के टीकरी गांव से Aravalli Green Wall Project को लॉन्च किया था। Aravalli Green Wall Project के तहत अरावली श्रृंखला के आसपास पाँच किलोमीटर तक के बफर क्षेत्र को हरित बनाया जाएगा। इसके तहत अरावली पहाड़ी श्रृंखला वाले चार राज्यों में पेड़ और झाड़ियों की देशी प्रजातियां लगाई जाएंगी। ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट का उद्देश्य अरावली रेंज की पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य में सुधार करना है। इस परियोजना में बंजर और अवक्रमित वन भूमि में देशी पेड़ और झाड़ियां लगाना, सतही जल निकायों जैसे तालाबों और झीलों आदि का कायाकल्प और पुनर्स्थापना करना शामिल है। Aravalli Green Wall Project में पांच ग्रीन कॉरिडोर बनाए जाएंगे। ये ग्रीन कॉरिडोर चार अरावली पहाड़ी श्रृंखला वाले राज्यों जैसे हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली में स्थापित किए जाएंगे। अरावली रेंज या अरावली पहाड़ी श्रृंखला उत्तर पश्चिमी भारत में लगभग 670 किलोमीटर लंबी एक पर्वत श्रृंखला है। गुजरात से दिल्ली तक फैली हुई ये पहाड़ी राजस्थान और हरियाणा से होकर गुजरती है। अरावली रेंज सबसे ऊंची चोटी राजस्थान के माउंट आबू पर स्थित गुरु शिखर है। भारत में स्थित अरावली रेंज को वलित पर्वतों की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी माना जाता है। साबरमती, बनास, लूनी सहित कई अन्य नदियां अरावली रेंज से निकलती हैं। आपको बता दें कि Aravalli Green Wall Project को अफ्रीका के great green wall project की तर्ज पर शुरू किया गया है। वर्ष 2007 में शुरू किया गया great green wall project Africa के सहारा रेगिस्तान की सीमा से लगे साहिल क्षेत्र में कृषि योग्य भूमि बढ़ाने की एक पहल है। अफ्रीका के सहेल सहारा क्षेत्र के 11 देशों Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Sudan, Chad, Niger, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Mauritania और सेनेगल में ये प्रोजेक्ट फैला हुआ है। इस प्रोजेक्ट का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में लगातार गिरते प्राकृतिक संसाधनों और सूखे के प्रभाव को कम कर इन देशों में खाद्य सुरक्षा में सुधार करना है। 15 किलोमीटर चौड़ाई और 7,775 किलोमीटर लंबाई में फैली हुई ग्रेट ग्रीन वॉल परियोजना का लक्ष्य 100 मिलियन हेक्टेयर बंजर भूमि को वर्ष 2030 तक पुनर्स्थापित करना है।